हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The e nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 Lesson-7 उपनिवेशवाद का प्रतिरोध पढ़ने जा रहे हैं। दोस्तों, यहाँ पे प्रतिरोध का क्या मतलब होता है, प्रतिरोध कहते किसे हैं, इसके बारे में बात करूँ तो विचारधाराओं का संघर्ष, एक विचारधारा एक आइडियोलॉजी है जिसका समर्थन मैं नहीं करता, मैं उसको नहीं मानता, मैं असहमत हूँ उसकी विचारधारा से, उसके लिए मैंने कुछ और बातें बोली जो मुझे लगता है कि ये चीज़ें सही हैं। तो जब इस तरह की स्थिति होती है तो हम उसे प्रतिरोध की स्थिति बोलते हैं। तो उपनिवेशवाद का टाइम पीरियड है भारत के अंदर में, और वहाँ पे कई सारे ऐसे विचारक आए, कई सारे ऐसी स्थिति बनी जहाँ पे लोग उसका, उस विचारधारा का प्रतिरोध कर रहे थे। तो वहीं पर यह भी देखा गया कि बहुत सारे लोग उपनिवेशवाद, कॉलोनियल जो टाइम पीरियड है उसका समर्थन कर रहे थे, और कहीं बहुत सारे लोग उसका प्रतिरोध, विरोध कर रहे थे, उसके प्रति संघर्ष की स्थिति उत्पन्न कर रहे थे। तो क्या था, तो यहाँ पे हम देखते हैं, बात करेंगे इस चैप्टर के अंदर में बौद्धिक स्तर पर। बौद्धिक स्तर पर क्या, जो पढ़े लिखे इंटेलेक्चुअल लोग थे उनके, उन्होंने किस तरह से इसका विरोध किया, प्रतिरोध किया। और दूसरा, भारत के अंदर में एक ऐसा व्यवस्था भी था, ठीक है, ऐसा तबका भी था जो ग्रामीण क्षेत्रों में रहता था, ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, वो ज़्यादा बौद्धिक स्तर पर मजबूत नहीं था, पर उन्होंने सामाजिक आधार पर, सांस्कृतिक आधार पर, राजनीतिक आधार पर इसका प्रतिरोध करना शुरू किया। तो दोनों क्षेत्रों के अंदर में क्या परिवर्तन आया, किस तरह से इसका प्रतिरोध किया गया, उसके बारे में हम डिस्कस करने वाले हैं। अगर मैं इस लेसन नंबर सेवन की बात करूँ दोस्तों, तो इस लेसन नंबर सेवन से कुछ खास क्वेश्चंस बनकर बाहर नहीं आते, ठीक है। Exam में भी कुछ खास इसका रोल नहीं रहता है कि इसमें से क्वेश्चंस बनकर आ रहे हैं, पूछे जा रहे हैं, ठीक है, और नंबर अच्छे बन रहे हो, ऐसा नहीं रहता है। पर फिर भी नॉलेजफुल चैप्टर है, आपको बहुत सारी लर्निंग इसके अंदर में सीखने के लिए मिलने वाली है। और एमए की जो चैप्टर्स जो भी होते हैं, जो भी आप चैप्टर्स पढ़ोगे तो एक दूसरे से इंटरलिंक होते हैं, तो आने वाले चैप्टर्स के लिए भी यूजफुल होने वाला है ये वाला चैप्टर। चलिए हम अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले दोस्तों मैं एक बात, बात बताऊं आपको, तो उपनिवेशवाद भारत के अंदर में ब्रिटेन आया, भारत को उसने गुलाम बनाना स्टार्ट किया ईस्ट इंडिया कंपनी के थ्रू। तो अब उनकी कंपनी में काम करने के लिए लोगों की भी ज़रूरत है, तो उन्होंने क्या किया कि भारत के अंदर में शिक्षा व्यवस्था की शुरुआत करी, ठीक है। शिक्षा व्यवस्था क्यों शुरुआत करी? अगर वो बाहर से किसी व्यक्ति को लेकर आते हैं काम करने के लिए तो क्या होगा, उसको ज़्यादा पैसे देना पड़ेगा। इंग्लिश बोलने वाला ही चाहिए होगा ना, हिंदी बोलने वाला रख के क्या करेंगे, क्योंकि वो सारे तो इंग्लिश बोल रहे हैं। तो अगर वो ब्रिटेन से लेकर आते हैं किसी को तो वो ज़्यादा पैसा लगेगा। तो उन्होंने क्या किया कि भारत के अंदर में शिक्षा व्यवस्था को मोटिफाई किया, शुरुआत किया, ठीक है। जो गुरुकुल ये सब चीज़ें होती थी उसकी मान्यता रद्द करी, ख़त्म करी, पूरा बंद करवाया और अपनी शिक्षा व्यवस्था स्टार्ट किया। कॉलेज स्कूल जो भी थे वो बनाना स्टार्ट किया। अंग्रेजी शिक्षा प्रारंभ करी, ठीक है। आधुनिक शिक्षा जो विज्ञान के आधार पर था, आधुनिक शिक्षा का आरंभ किया। तो यहाँ पर जो भी शिक्षित हुए लोग, पढ़ लिए लिख लिए, उसके बाद ना पूरा वर्ग ना दो भागों में बढ़ता चला गया। एक वर्ग वो था जो अंग्रेजी शिक्षा से मिले उपनिवेशवाद को समर्थन करता था, दूसरा वर्ग उसका विरोध करता था। दोनों शिक्षित हैं पर दोनों में से एक विरोध कर रहा है और एक समर्थन कर रहा है। तो विरोध करने वाला क्या कहता था कि अंग्रेजों ने हमें क्या कर दिया, खाई में ढकेल दिया, ठीक है, अंग्रेज हमारा फायदा उठा रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, मतलब वो अलग अलग तरीके से उसका विरोध करता था। पर जो समर्थन करने वाला है, जो उपनिवेशवाद का समर्थन करता था, वो क्या कहता है कि देखो हम शिक्षित नहीं थे, पर हमें किसने बनाया शिक्षित? उपनिवेशवाद ने। ठीक है, हम ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं थे, हमारे पास नौकरी नहीं थी, किसने नौकरी दी? उपनिवेशवाद ने। ठीक है, हमारे धार्मिक आज़ादी नहीं थी, किसने दी? उपनिवेशवाद ने। हम मतलब ऐसी गांव में रह रहे थे, एकदम कपड़े सही नहीं थे, ये वो कुछ भी चीज़ें नहीं थी, किसने दिया हमें? उपनिवेशवाद ने। ठीक है, आज हम मॉडर्न तरीके से जी रहे हैं, किसने दिया हम? उपनिवेशवाद ने। तो इन सभी बिंदुओं को रखकर वो ये दिखाता था कि उपनिवेशवाद कितना यूजफुल है। वो ये कहता था कि आंख बंद करके हम जी रहे थे, ठीक है, भ्रम में जी रहे थे, ठीक है, हम सोए हुए थे, तो वो आकर उपनिवेशवाद ने आकर हमें सद्बुद्धि दी, हमारा ज्ञान खोला, आंख खोला, ये उन्होंने बोला। ठीक है, इस तरीके से एक मुझे यहाँ पे एक चीज़ें याद आ रही हैं। अभी कुछ दिन पहले मैं एक वीडियो देख रहा था, ठीक है, जहाँ पर जब भारत मतलब ब्रिटेन को पछाड़ कर तीसरा पांचवा तीसरा या चौथा पांचवा सबसे बड़ा इकोनॉमिक बना, मुझे याद नहीं है कन्फर्म, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पे गलती है, सॉरी। तो जब भारत आगे बढ़ा, ब्रिटेन से आगे बढ़ा भी, तो उस समय क्या हुआ कि ब्रिटेन के एक न्यूज़ एंकर ने यही बोला कि ब्रिटेन ने भारत को या भारत जैसे जो भी उपनिवेशिक देश थे, जो उस समय उपनिवेश था ब्रिटेन का, उनको उन्होंने संस्कृति दी, किस तरह से पूरा नगर नगरीकरण होता है, किस तरह से पूरा उनका कल्चर है, उसके अंदर में विकास किया, लोगों को सद्बुद्धि दी, किसने दी? ब्रिटेन ने दी, ऐसा करके न्यूज़ एंकर ने भी बोला। जो यहाँ पर भारत के उस समय जो लोग थे समर्थन में थे, वो भी यही बात बोल रहे थे। ठीक है, तो इस तरीके से इसका किया जाने लगा। पर वहीं पर वहीं पर जो इसके विरोध कर रहे थे, पढ़े लिखे लोग थे, विरोध कर रहे थे, तो उसके अंदर में सबसे पहला नाम आता है होमी भाभा का। ठीक है, होमी भाभा जाने माने नाम है भारत के अंदर में। ठीक है, होमी भाभा आते हैं, वो कहते हैं कि यार इन्होंने क्या किया, एक तरह से पालतू वर्ग उन्होंने बनाना स्टार्ट किया। शिक्षा के आधार पर क्या किया उन्होंने, एक पालतू वर्ग बनाया भारत के अंदर में जो उसके आगे पीछे घूम सके। अगर अब मुझे अंग्रेजी आ गई तो अंग्रेजी आ गई तो मैं हिंदी वाले के पास नौकरी लेने के लिए जाऊँगा तो क्यों देगा मुझे, तो भाई वो अंग्रेजी वाला ही नौकरी देगा ना। तो उन्होंने पूरा एक तरह से पालतू वर्ग का निर्माण किया भारत के अंदर में, होमी जहांगीर भाभा ने ये बोला। ठीक है, इस तरीके से आगे धीरे धीरे बहुत सारे अलग अलग इंटेलेक्चुअल्स आए, उन्होंने अलग अलग यहाँ पे विचारधाराएं रखी कि इस तरीके से ये चीज़ें हैं, इस तरह से वो चीज़ें हैं, ऐसा करके बोला गया। ठीक है, उपनिवेशवाद की जो घोषणा थी उसके अंदर में नीतियाँ थी, किस तरह से स्ट्रक्चर चल रहा है, क्या है, वहाँ पर उसका विरोध किया गया कि ये चीज़ें गलत हैं। ठीक है, पार्थ चटर्जी जैसे जो आते हैं विचारक, पर प्राच्यवादी विचारक होते हैं, वो भी इसका विरोध करते हैं। ठीक है, वहाँ पे वो आध्यात्मिक आधार पर, नैतिक आधार पर इसको प्रस्तुत करने की कोशिश करते हैं कि ये चीज़ें यहाँ पे गलत हैं। वहीं पर अगर मैं सामाजिक स्तर पर बात करूं तो यहाँ पे क्या हुआ, स्वदेशी बुद्धिजीवियों का उत्पन्न हुआ जो अलग-अलग तरह से उसको डिफेंड कर रहे थे कि ये चीज़ें ऐसे हैं, ये चीज़ें इस तरह से हैं, वहाँ पे ये देखा जाता है। नॉर्मली इस चैप्टर के अंदर मैं बात करूँ तो यहाँ पे तीन सेगमेंट में पूरा चैप्टर आप क्लियर कर सकते हो, तीन क्वेश्चन बनते हैं। पहला तो आता है सांस्कृतिक प्रभुत्व का, कि किस तरह से उपनिवेशवाद के अंदर में सांस्कृतिक प्रभुत्व रहा। तो भारत के अंदर में जैसी उपनिवेशवाद आता तो उनका जो भी विचारधारा था कि इस तरह से हमारा रूल रेगुलेशन है, हमने शिक्षा व्यवस्था में परिवर्तन किया, तो वहाँ पे कई सारे लोग आए, जैसे रामकृष्ण परमहंस हो गए, दयानंद सरस्वती हो गया, ठीक है, विवेकानंद हो गए। तो इन सभी इन्होंने सभी ने इनका विरोध करना शुरू किया।
ठीक है, इस तरह से इनका विरोध करना शुरू हुआ। ये भारतीय बुद्धिजीवी के तौर पे हुए और ये इन्होंने एक भारतीय संस्कृति को विकसित किया और इसका विरोध करना शुरू किया। अब जब भारतीय संस्कृति को विकसित कर रहे थे तो नेक्स्ट स्टेप आता है कि जब भारतीय संस्कृति को विकसित कर रहे थे, आरंभिक दौर है संस्कृति का, वैचारिक प्रतिरोध का, तो उस समय उन संस्कृति के आधार पर यहाँ पर राष्ट्रवाद का उदय हुआ। उसको राष्ट्रवाद से जोड़कर देखा गया। राष्ट्रवाद क्या होता है कि राष्ट्र के प्रति जो भावनाएं होती हैं, जो संवेदनशीलता होती है, जो एक मतलब राष्ट्र को सबसे ज़्यादा महत्व देना, इंपॉर्टेंस देना, वो राष्ट्रवाद कहलाता है। तो इन सभी चीज़ों को उन्होंने राष्ट्रवाद से जोड़कर दिखाया कि देखो किस तरह से भारत के अंदर में चीज़ें हो रहा है, जिससे लोग इसके विरोध में उतरे और लोग यहाँ पे उपनिवेशवाद का विरोध करें और उपनिवेशवाद को हरा सकें। तो जब यहाँ पे राष्ट्रवाद से जोड़ा गया सांस्कृतिक वैचारिक विरोध को किस तरह से जोड़ा गया, तो लोगों ने यहाँ पे अलग अलग रास्ते अपनाए। ठीक है, जैसे आप बा, बात करोगे तो कई सारी किताबें लिखी गई। ठीक है, आपको एक किताब याद होगी आनंद मठ। ठीक है, बहुत अच्छी किताब आनंद मठ। आपको वो वंदे मातरम जो हमारा गीत है आनंद मठ में से ही लिया गया है। सन्यासी विद्रोह जो बंगाल के अंदर में हुआ था, पूरा उसके अंदर में वर्णन किया गया आनंद मठ के बारे में। आनंद मठ के राइटर कौन है, आप कमेंट करके मुझे बताइएगा आनंद मठ के राइटर कौन है। अगर देखता हूँ मैं कितने लोगों को पता है, अगर नहीं पता है तो गूगल कीजिए, फिर भी पता होना चाहिए, और कमेंट करके बताइए आनंद मठ के राइटर कौन है। ठीक है, किसके द्वारा आनंद मठ लिखा गया। तो यहाँ पे अलग अलग तरह की किताबें लिखी गई। ठीक है, किस तरह की किताबें, नील दर्पण, जैसे नील जो खेती की जाती थी, ठीक है, नील की खेती की जाती थी, उसके ऊपर में नील दर्पण करके किताबें, नाटक तैयार किए गए। ठीक है, जमींदार दर्पण, ठीक है, जमींदारी प्रथा के अंदर में किस तरह से उन्होंने पूरा परिवर्तन किया, उसको लेकर वहाँ पे किताबें लिखना शुरू हुआ, नाटक बनना शुरू हुआ और लोगों तक पहुँचाया जाने लगा। देखो, दो तरह का मैंने स्टार्टिंग में ही आपको बताया कि दो तबका था भारत के अंदर में। एक तो था बौद्धिक, जो पढ़ा लिखा, जो शिक्षित, शिक्षा से मिला, शिक्षित वर्ग से उसको आगे बढ़ा, और दूसरा वो था जो ग्रामीण क्षेत्र में रहता था, जो ज़्यादा पढ़ा लिखा नहीं था, ज़्यादा उसके पास नॉलेज नहीं था, वो चीज़ों से नॉर्मल ग्रामीण क्षेत्र में रह रहा है, उसको ज़्यादा पढ़ा लिखा था मतलब ही नहीं था फालतू का उसको। ठीक है, तो उसको तक, उस ग्रामीण तबके तक ये बात पहुंचे कि ये चीज़ें गलत हो रही हैं, वो कैसे पहुंचेगी, तो भैया उसका सहारा ले गया नाटक का, ठीक है, गीतों का, काव्यों का सहारा लिया गया, जिससे गांव-गांव तक उसको बात को पहुंचाया जा सके। जो पढ़े लिखे हो तो कॉलेज में आ रहे तो चलो उसको कॉलेज में मिलकर समझा दिया, किताबों में लिख दिया तो समझ गए, पर जो पढ़े लिखे नहीं है क्या करेंगे, वो नाटक देखेंगे उससे समझेंगे। ठीक है, नुक्कड़ नाटक अलग अलग जगह पे, राष्ट्रगीत, ये सब चीज़ें से बनाया जाने लगा। उसके बाद ये सारी चीज़ें हुई। ठीक है, वहीं पर एक आनंद मठ का भी बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल रहता है, जिसका आपके राइटर का नाम आपको कमेंट करके बताना है, किसके द्वारा लिखा गया। यहाँ पे आनंद मठ, मातृभूमि, ऐसे करके बहुत सारी किताबें, नाटक तैयार किए गए, जिसके आधार पर भारत के अंदर में राष्ट्रवाद की भावना लोगों लोगों तक, जन जन लोगों तक पहुंचाया जाने लगा। ठीक है, ये होता है। उसके बाद में यहाँ पे देखोगे दयानंद सरस्वती हो गए, जो मतलब सांस्कृतिक बौद्धिक वैचारिक रूप से उसको आगे बढ़ाने की कोशिश कर रहे थे। अंग्रेजी शासनकाल को एक जहर की तरह बता रहे थे कि स्लो पॉइजन है वो, ठीक है, मीठा जहर है, स्वीट पॉइजन है, ऐसा करके वो बता रहे थे। ठीक है, धीरे धीरे वो आपको पहले सुविधा दे रहा है, बाद में धीरे धीरे आपको खा जाएगा, खोखला बना देगा। ये चीज़ें दयानंद सरस्वती हो गया, ठीक है, सॉरी दयानंद सरस्वती जी के द्वारा, यहाँ पे विवेकानंद जी के द्वारा, श्री रामकृष्ण परमहंस के द्वारा ये सारी चीज़ें बोली जा रही थी। सांस्कृतिक आधार पर, धार्मिक आधार पर उसको टारगेट किया जा रहा था कि किस तरह से यहाँ पे हमारा नुकसान किया जा रहा है। ठीक है, यहाँ पे जो भी उनकी विचारधारा थी, दयानंद सरस्वती की हो गए, रामकृष्ण परमहंस की हो गए, विवेकानंद जी के हो गए, उसको लोगों तक पहुंचा जा रहा था कि इन्होंने बोला है, अगर विवेकानंद जी ने बोला है तो ये बात तो बिल्कुल सही होगी, आप इसको मानो, कंफर्म करो। तो इस तरीके से लोगों तक पहुंचाया जा रहा था। ठीक है, समझ में आता है दोस्तों। यहाँ पे जो अगला, यहाँ पे अगला जो क्वेश्चन यहाँ पे बनता है, सारे क्वेश्चन एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। पहले हमने पढ़ा कि किस तरह से उपनिवेशवाद के अंदर में सांस्कृतिक प्रभुत्व आया, पहले हमने बुद्धिजीवियों का उदय हमने पढ़ लिया, बुद्धिजीवी आ गए तो भैया उन्होंने सांस्कृतिक उदय कर दिया, सांस्कृतिक आया तो सांस्कृतिक से राष्ट्रवाद का बेस बना, अब राष्ट्रवाद आ गया तो यहाँ पे उपनिवेशवाद की उस समय स्थिति क्या रही, ये क्वेश्चन यहाँ पे तीनों क्वेश्चन के अंदर में आपका पूरा चैप्टर खत्म। उपनिवेशवाद की अब स्थिति क्या रहती है, स्थिति की हम बात करें तो यहाँ पे उपनिवेशवाद ने क्या किया, भारत के धार्मिक आधार पर उन्होंने सुधार करने की कोशिश करी। यहाँ पे सती प्रथा, बाल विवाह, इन सब चीज़ों पे रोक लगाया। चलो वो चीज़ें बहुत अच्छी थी, I support, ठीक है। और उन्होंने क्या किया, साथ साथ में मूर्ति पूजन का विरोध किया, मूर्ति पूजन करना गलत है, बहुल देववाद का विरोध किया, वहाँ पे मिशनरी जो थी उसका फैलाव करना शुरू किया। तो इन सब चीज़ों को टारगेट किया गया किसके द्वारा, राष्ट्रवाद के जो बौद्धिक जीवी नेता थे उन सब के द्वारा टारगेट किया गया कि ये भैया हमारे धर्म के अंदर घुस रहे हैं, चलो सती प्रथा गलत था आपने रोक लगा दिया, बाल विवाह गलत था रोक लगा दिया, भ्रूण हत्या गलत था आपने रोक लगा दिया, मुझे कोई दिक्कत नहीं है, पर आप हमारे धर्म के अंदर में घुस रहे हो, ठीक है। वहाँ पे धार्मिक सुधार के अंदर में, रीति रिवाजों के अंदर में घुसने लगे तो वहाँ पर लोगों के अंदर में जो निम्न वर्ग का लोग था वो भी इस चीज़ों को समझने लगा और वहाँ पे इसके विरोध में उतरना शुरू हुआ, ठीक है। ब्रिटिश शासनकाल के अंदर में ना ये दिखाया जाने लगा कि देखो हमने लोगों को कितना साक्षर किया है, कितना पढ़ाया है, कितना पढ़ाया लिखाया और नौकरी दे रहे हैं, I S I P S बना रहे हैं, आपके लिए कितना अच्छा काम कर रहे हैं, आपके लिए महल गांव शहर बना रहे हैं, तो आपके लिए यूजफुल है। तो इस तरह से ये चीज़ें की जाने लगी। बट लोग जो थे उसके विरोध में उतरे, बुद्धिजीवियों ने इसका सहारा लिया और वो उसको आगे करना शुरू किया। भारत के जो बुद्धिजीवी थे उनके अंदर में सुधार की स्थिति बनी, सांस्कृतिक आधार पर चुनौती मिली, ठीक है। खान पान के अंदर में भी जो बदलाव हो रहे थे उसके आधार पर भी लोगों ने उसको टारगेट किया, पहनावों के अंदर में बदलाव हो रहे थे उसके आधार पर टारगेट किया। आज के समय में दोस्तों हमारा जो मूल पहनावा था धोती कुर्ता, ठीक है, मुझे नहीं लगता जितने वीडियो देखने वाले स्टूडेंट्स हैं, ठीक है, अभी तो बहुत नंबर कम होंगे, ठीक है, क्योंकि आप सब देखते नहीं हो सही से और पूरी वीडियो देखते नहीं हो। अगर देख भी रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब भी नहीं करते, कर रहे करा करो, बहुत ज़्यादा यूजफुल रहता है हमारे लिए भी, हम मोटिवेट होते हैं और अच्छे से हम बना पाते हैं। वापस अपने टॉपिक पे आते हैं। हमारा जो मूल पहनावा था धोती कुर्ता था, आप में से मान लो अगर दस हज़ार लोग वीडियो देखेंगे एक साल के अंदर में, ठीक है, फॉर एग्जांपल मान के चलते हैं हम, दस हज़ार में से मुझे नहीं लगता कि दस लोगों को भी धोती पहनना आता होगा, ठीक है, कि ये हमारा मूल पहनावा था तो उसको हम उसको फॉलो कर रहे हैं, ठीक है, ऐसा होगा कंफर्म, मैं गारंटी से कह सकता हूँ, मुझे भी नहीं आता, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, तो वो उन पहनावों को भी टारगेट किया गया कि देखो हम अपनी चीज़ों को छोड़ रहे हैं और दूसरी चीज़ों को अपना रहे हैं, ठीक है, हम अपने खाने को छोड़ रहे हैं, दूसरी चीज़ों को अपना रहे हैं। तो वो चीज़ों को, उनके रहन सहन के पश्चिमी सभ्यता को वहाँ पे दिखाया गया कि ये गलत है, तो उसके आधार पर यहाँ पर इसका प्रतिरोध करना शुरू हुआ लोगों के द्वारा। किस तरह से बौद्धिक जीवन में प्रतिरोध किया, ये मैंने आपको यहाँ पर बताया, ठीक है। I hope so आपको समझ में आया होगा चैप्टर। अगर कहीं पे भी कुछ कन्फ्यूजन होता है आप सीधा कमेंट डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक है। जो भी आप सोशल मीडिया चलाते हो, चाहे आप ट्विटर चलाते हो, इंस्टाग्राम चलाते हो, फेसबुक चलाते हो, कू चलाते हो, सभी का लिंक है, वहाँ से डायरेक्टली मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो, पूछ सकते हो, मैं आपको वहाँ पे क्लियर कर दूंगा। नहीं तो व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक चाहिए, कमेंट करना लिंक के लिए, मैं लिंक दे दूंगा कमेंट बॉक्स में, आप वहाँ से डायरेक्टली Join कर सकते हो। एंड आप सभी से रिक्वेस्ट ये है कि अगर आप वीडियो देख रहे हो, हिंदी इंग्लिश का थोड़ा सा रहता है कन्फ्यूजन कि यार हिंदी में सर ने समझाया इंग्लिश में कैसे, आपको फोकस ये करना है, आप एमए के स्टूडेंट हो, वहाँ पे हिंदी इंग्लिश जैसा कुछ नहीं होता, ठीक है। नॉर्मल आपको सिर्फ समझना है, टॉपिक समझ में आ गया ना, आपके हिंदी में समझाया मैंने, टॉपिक समझ में आ गया ना, तो आप इंग्लिश में लिख सकते हो। कुछ चीज़ें रहती हैं कि जो मैंने हिंदी में बोला अब उसको इंग्लिश में नहीं पता चल रहा है, तो थोड़ा सा आपको मेहनत करनी पड़ेगी, बट मैं ट्राई करूँगा कि आगे से इंग्लिश का भी यूज़ करूँ। एक चीज़ और आप सबसे रिक्वेस्ट रहेगा दोस्तों, रिक्वेस्ट ये रहेगा कि यार आप जो भी वीडियोस देखते हो, अगर आपके लिए यूज़फुल है वीडियो, ठीक है, तो आप हमारे The e nub चैनल को Join कर सकते हो, ठीक है। वहाँ पे सब्सक्राइब के बगल में Join का बटन होता है, उससे Join कर सकते हो। साथ साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और अपने दोस्तों तक पहुँचाएँ, ठीक है, जिससे हमें मोटिवेशन मिले, हम आगे बढ़ सकें और आपको भी आगे बढ़ने में मदद कर सकें। तो friends, thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.